कल पांच राज्यों के चुनाव में से दो राज्यों में प्रथम चरण का मतदान समाप्त हुआ है। सबसे पहले तो मैं भारतीय जनता पार्टी की ओर से, हमारे अध्यक्ष श्रीमान नड्डा जी की ओर से, देश के प्रधानमंत्री जी श्रीमान नरेंद्र मोदी जी की ओर से दोनों राज्यों की प्रथम चरण में मतदान जो हुआ है, इसलिए दोनों राज्यों की जनता का हृदय से धन्यवाद करना चाहता हूं कि भारतीय जनता पार्टी के तरफ में भारी मात्रा में मतदान कर कर उन्होंने इस चुनाव में हमारे लिए शुभ संकेत दिए हैं। पश्चिम बंगाल में चौरासी प्रतिशत से ज़्यादा मतदान और Assam में उनासी प्रतिशत से ज़्यादा मतदान, ये मतदाताओं का भारी उत्साह बताता है। ये दोनों राज्य, Assam कुछ सालों पहले और बंगाल इस चुनाव के पहले, हर चुनाव में चुनावी हिंसा के लिए जाने वाले जाने माने वाले राज्य हैं। दोनों जगह मतदान शांतिपूर्ण हुआ है, एक भी व्यक्ति की जान कहीं पर नहीं गई है। मैं मानता हूं ये लोकतंत्र में आने वाले दिनों के लिए दोनों राज्यों के लिए शुभ संकेत है। मित्रों, दोनों राज्यों के कार्यकर्ता हमारे जो फील्ड में बूथ तक के पार्टी के प्रचार करने वाले प्रमुख लोग हैं और जिला स्तर और प्रदेश स्तर के हमारे नेतृत्व गण से चर्चा करने के बाद मैं मानता हूं कि बंगाल में हम तीस में से छब्बीस सीट से ज्यादा भारतीय जनता पार्टी विजयी हो रही है और प्रचंड बहुमत के साथ सीटें जीत रही हैं। हमारी सीटें भी बड़ी मात्रा में बढ़ रही है और सीटों पर जीत का अंतर भी, मार्जिन भी बहुत बड़ी मात्रा में बढ़ रहा है। जहां तक Assam का सवाल है, सैंतालीस में से सैंतीस सीटों से ज्यादा, सैंतीस सीटों से ज्यादा भारतीय जनता पार्टी विजय प्राप्त करेगी। इसके साफ संकेत भारतीय जनता पार्टी की चुनावी मशीनरी से हमें मिले हैं और मैं मानता हूं कि दोनों राज्यों ने एक सकारात्मक मतदान किया है। Assam के अंदर आतंकवाद मुक्त आसाम, आंदोलन मुक्त आसाम, विकास के रास्ते पर चल पड़ा हुआ आसाम, रोजगारी के रास्ते पर चल पड़ा हुआ आसाम, इसके पक्ष में साफ मैंडेट दिखाई पड़ता है। और आसाम के अंदर इसके साथ साथ बाढ़ मुक्त आसाम के भारतीय जनता पार्टी के वादे को भी बहुत बड़ा समर्थन मिला है। प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में आसाम के अंदर जो विकास हुआ है, वहां की हमारी सरकार, हमारे मुख्यमंत्री श्री सर्वानंद सोनोवाल और हेमंत विश्व शर्मा की जोड़ी ने जिस प्रकार से अभूतपूर्व विकास आसाम के अंदर किया है, इसको बड़ा जन समर्थन मिलता हुआ दिखाई पड़ता है। डबल इंजन सरकार का कंसेप्ट आसाम की जनता को भारतीय जनता पार्टी के आचरण से समझ में आया है। और ब्रह्मपुत्र नदी पर छह से ज्यादा ब्रिज बनना, इसकी शुरुआत होना, बीस हजार किलोमीटर से बड़ा रोडों का जाला बुन लेना, काजीरंगा के जंगलों की जमीन घुसपैठियों से मुक्त कराना, श्रीमंत शंकरदेव और माधवदेव के सत्र की जमीन को घुसपैठियों से मुक्त कराना, ढेर सारे विकास के काम जिसका एक सकारात्मक झुकाव भारतीय जनता पार्टी के प्रति स्पष्ट नजर आता है और हमारे गठबंधन की सैंतीस सीटें से कम नहीं होगी, इसका मुझे पूरा विश्वास है। दूसरी ओर बंगाल के अंदर बंगाल के अंदर जिस प्रकार का तुष्टिकरण का माहौल था, जिस प्रकार से बेरोक टोक घुसपैठियों का घुसना चालू रहा, जिस प्रकार से पूरा बंगाल जन कल्याण के पैसे सरकारी मशीनरी और सत्ताधारी पार्टी मिलकर हड़प करते रहे, भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ गए, जिस प्रकार से अम्फान का रिलीफ रिहेबिलिटेशन हो या कोरोना के खिलाफ लड़ाई हो, जिस प्रकार से अव्यवस्था और अफरा तफरी देखी गई और औद्योगिक विकास, महिला सुरक्षा, ये सब में घोर निराशा और हताशा बंगाल की जनता को प्राप्त हुई है। सत्ताईस साल के कम्युनिस्टों के शासन के बाद उनको एक आशा थी कि दीदी एक नई शुरुआत लेकर आएगी, मगर दल का चिन्ह बदल गया, दल का नाम बदल गया, बंगाल वही का वही रहा और गिरावट आई। और उस वक्त मोदी जी के नेतृत्व में हमने जो सोनार बांग्ला का एक विजन दिया है, हमने बंगाल की जनता के मन में एक आशा की जोत जगाने में हम सफल रहे हैं कि अन्य राज्यों की तरह बंगाल भी सुजलाम सुफलाम हो सकता है, बंगाल भी विकसित हो सकता है, बंगाल के अंदर भी शांति हो सकती है, बंगाल के अंदर भी तुष्टीकरण से बगैर संविधान की योजना के तहत कोई सरकार चल सकती है, बंगाल के अंदर भी धार्मिक स्वतंत्रता सभी धर्मों के लोगों को मिल सकती है। ये सारे मुद्दों को बंगाल की जनता ने मोदी जी के प्रति अथाह प्रेम और अमिट आशा के साथ स्वीकारा है। जो कार्यकर्ता चुनाव के फील्ड में थे, सुबह सुबह थोड़ी दहशत थी कि हर बार की तरह गुंडे चुनाव को प्रभावित करेंगे, प्रदूषित करेंगे, परंतु मैं चुनाव आयोग को बधाई देना चाहता हूं कि बंगाल के अंदर शांतिपूर्ण चुनाव कराने में चुनाव आयोग को सफलता मिली है। आप सभी लोग भी जानते हैं, विगत कई सालों से बंगाल के अंदर चुनाव में हिंसा आम हो गई थी। आप लोगों ने उसको कवर करना भी छोड़ दिया था क्योंकि आप समझते थे वो तो होना ही है। ये पहला चुनाव सालों के बाद हो रहा है जहां एक भी व्यक्ति के मरे बगैर, एक भी बम फटे बगैर, एक भी गोली चले बगैर, एक भी बूथ में रिकाउंटिंग रीपोलिंग हुए बगैर बंगाल का चुनाव हो रहा है। मैं मानता हूं ये बहुत शुभ संकेत है। बंगाल की महिलाओं का भी मैं विशेष आभार प्रकट करना चाहता हूं क्योंकि महिलाओं ने बढ़ चढ़कर भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में मतदान किया है। और मैं मानता हूं कि प्रथम चरण में छब्बीस सीटों से जो शुरुआत हुई है, हमारे लक्ष्य दो सौ पार को सिद्ध करने में हमें बड़ी सरलता रहेगी। इसी तरह से चुनाव आगे बढ़ता रहा, भारतीय जनता पार्टी दो सौ से ज्यादा सीटों के साथ बंगाल में सरकार बनाएगी, इसका मुझे विश्वास है। भाजपा के सभी कार्यकर्ताओं का विश्वास है। Assam में भी अभी जो सीटें हैं, इससे ज्यादा सीटों के साथ हम पूर्ण बहुमत की भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनाएंगे। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। अब पूछ सकते हैं आप।
सर, जिस तरीके से एक ऑडियो आया है कि जो कार्यकर्ता से बात करें तो कह रहे हैं।
BJP की तरफ से, BJP की तरफ से एक ऑडियो जारी किया गया है जिसमें ममता जी की बात कर रही हैं BJP के कार्यकर्ता से कि नंदीग्राम हार जाएंगे, आप आ जाइए, हमारा सहयोग करिए। उसको लेकर आपका आपकी प्रतिक्रिया क्या है?
मेरी कोई प्रतिक्रिया नहीं हो सकती, हर एक को अधिकार है अपना समर्थन जुटाने का, ममता जी भी जुटा रही है, इसमें क्या है?
सर, पहले जो पहले जब तृणमूल कांग्रेस कल चुनाव आयोग को शिकायत भी की थी कि शुरुआती दौर में जिस तरह से लगातार कुछ नंबर्स नहीं आ रहे थे, गड़बड़ियों की आशंका जताई जा रही है तृणमूल कांग्रेस की तरफ से।
नहीं, मगर क्या गड़बड़ी? तृणमूल कांग्रेस के एक भी पोलिंग एजेंट ने कोई फरियाद नहीं करी है। गड़बड़ी तो पोलिंग बूथ के अंदर होती है, गड़बड़ी नहीं हुई वो उनकी कंप्लेन है, मगर वो अच्छे से बोल नहीं पाते हैं कि बोलने में थोड़ा संकोच होता है कि इस बार हम गड़बड़ी नहीं कर पाए हैं, यही कंप्लेन है उनका।
एक मिनट रंधावा रुक जाइए।
नथिंग स्पेशल, नंदीग्राम हमारे लिए एक सीट है। मैं नंदीग्राम के मतदाताओं को इतना ही कहना चाहता हूं कि बंगाल के अंदर परिवर्तन परिवर्तन अगर करना है तो बंगाल की दो सौ सीटों ने परिवर्तन करना पड़ेगा। नंदीग्राम अकेला ही कर दे तो बंगाल के अंदर अपने आप परिवर्तन हो जाएगा। तो मेरी बंगाल के नंदीग्राम कॉन्स्टिट्यूएंसी के मतदाताओं को अपील है कि परिवर्तन तो आपके ही हाथ में है, आप अकेले ही कर दीजिए, परिवर्तन हो जाएगा।
Vikas Bhadauria,
जी अमित भाई, अभी तो पहले चरण का मतदान हुआ है, ऐसे कौन से संकेत हैं जिनके आधार पर आप ये एनालिसिस कर सकते हैं कि ये जो चौरासी फीसदी मतदान आपके पक्ष में हुआ है और दूसरा यही मोमेंटम आगे भी सात चरणों में बरकरार रहेगा?
देखिए विकास जी, ये मैं तो चुनाव के पहले से कर रहा हूं कि दो सौ सीटें आएगी। आप लोग कई बार मेरी बात मानते नहीं हैं, मगर मैं बताता हूं दो सौ से ज्यादा सीटें आएगी, क्योंकि जब हम प्रचार में जाते हैं, जब संगठन के काम करने के लिए जाते हैं, बंगाल की जनता के जो उद्गार होते हैं, बंगाल की जनता की जो भावनाएं होती है, इनकी संवेदनाएं होती है, वो हमें स्पर्श करती हैं और इससे मालूम पड़ता है कि बंगाल की जनता त्रस्त है। सभी वादे मां माटी मानुष के खोखले साबित हुए हैं और बंगाल के अंदर पूर्ण संपूर्ण परिवर्तन होने जा रहा है।
Megha Prasad, Times Now.
Sir, आप अमित सर, आप कल अहमदाबाद में थे, कुछ ऐसी रिपोर्ट्स आ रही हैं कि शरद पवार जी और प्रफुल्ल पटेल जी दोनों अहमदाबाद में थे सर।
चलिए, सब चीजें सार्वजनिक नहीं होती है।
Navjot Randhawa, Randhawa, Ravindra Singh, Zee News.
Sir, sir
देखने में और BJP लगातार आरोप भी लगाती रही है कि टीएमसी BJP कार्यकर्ताओं की हत्या करते रहे, हिंसा काफी हुई और आप कई कार्यकर्ताओं से मुलाकात भी किए उनके परिवार से। अब BJP के ही जो शामिल हो गए हैं उनसे ममता बनर्जी खुद फोन कर रही हैं कि हमें समर्थन करो। एक तरफ हिंसा और दूसरी तरफ इस तरह की अपील, आपको लग रहा है कि जमीन खिसकने का डर है या फिर वो अपने लोगों को वापस लेना चाहती है?
जमीन खिसकने के लिए टेलीफोन कॉल का परिचायक होना जरूरी नहीं है। जमीन खिसक चुकी है, जमीन जनता ने खिसका खिसकाई है। और फिर से एक बार मैं कहता हूं, दो सौ से ज्यादा सीटों के साथ भारतीय जनता पार्टी की वहां सरकार बनने जा रही है।
Vineet T V eighteen,
sir, मैं जिस तरह से पीएम बंगाल गए थे, ममता बनर्जी का कहना है कि वहां जाकर के वो प्रचार कर रहे हैं। जब बांग्लादेश के एक एक्टर ममता बनर्जी के पक्ष में प्रचार कर रहे थे तो BJP ने सवाल खड़े किए थे। अब पीएम के दौरे पर ममता बनर्जी सवाल खड़े कर रही हैं।
भाई वो तो खड़े करे, आप काहे को कर रहे हैं? कल पीएम ने कोई बात करी है वहां पर प्रचार की? कोई बात नहीं करी। प्रधानमंत्री का दौरा है दो देशों के संबंध मजबूत करने के लिए, दो देशों के सांस्कृतिक संबंधों को रिवाइव करने के लिए। वहां पर उन्होंने ना चुनाव की बात करी है, ना ममता दीदी को कुछ कहा है, ना भाजपा के लिए कुछ कहा है।
Nandita Pratidin,
Trinamool Congress बार बार आरोप लगा रही है कि आप लोग ई सी को कंट्रोल कर रहे हैं। इस संदर्भ में कल उन्होंने एक टेप भी निकाला है जिसमें आपके दो नेता बात कर रहे हैं और वो लोग डिमांड है कि उसमें जो बातचीत हुई है उसी बेसिस में ई सी ने स्टेप्स लिए हैं।
ऐसा है, ये बातचीत को जरा ध्यान से सुनिए। मुझे लगता है आपको ममता जी का आरोप ब्रह्म वाक्य लगता है, ध्यान से सुना नहीं है। इसमें हमारे दो नेता बात कर रहे हैं, इतनी इतनी जगह पे हमने ट्रांसफर के लिए डिमांड करनी पड़ी। ये डिमांड तो हमने राइटिंग में रखी है, इसमें टैप की जरूरत नहीं है। ब्लैक एंड व्हाइट में लिख कर दिया है। एक नेता दूर थे, दूसरे नेता हेडक्वार्टर पे थे, वो फीडबैक दे रहे हैं कि ये कॉन्स्टिट्यूएंसी के लिए भी कंप्लेन करो, इनके भी ट्रांसफर के लिए कहो। तो इसमें क्या कोई गोपनीय बात है ही नहीं। सवाल इसमें से होता है, टैप फोन किसने टैप किया जो आप नहीं उठाते हो, और शायद अब भी नहीं उठाएंगी नंदिता जी आप, कि फोन किसने टैप किया वो सार्वजनिक करो जरा। किस प्रकार से चुनाव चल रहा है, ये क्या लोकतांत्रिक व्यवस्था है फोन टैप करना विपक्ष के लोगों का? इसमें तो कुछ गोपनीय नहीं है। ये जो बात हुई है हमने ब्लैक एंड व्हाइट में टाइप कर कर चुनाव आयोग को दिए। क्या बम फोड़ा है उन्होंने इसमें बड़ा? आप लोगों को लगता है बड़ा कूप कूप निकल कर आ गया है, कुछ नहीं है। हमने राइटिंग में दिया है बाबा चुनाव आयोग को। मगर मूल इसके अंदर सवाल तो ये है कि फोन कैसे टैप हुआ, किसकी सूचना से हुआ, किसकी परमिशन से हुआ।
Premansh.